सो हेलो दोस्तों, नमस्कार। investmentclasses में आज सभी का दिल से बहुत बहुत स्वागत है। सो दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करें कुछ इंपॉर्टेंट स्टॉक के बारे में जिनमें आज के दिन काफ़ी सारे इंपॉर्टेंट अपडेट निकल के आ चुका है। सो स्टॉक में से कोई भी स्टॉक आप लोगों के पास है किसी भी लेवल पे, तो प्लीज़ इस वीडियो को ज़रूर देखना, ये वीडियो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है। सो सबसे पहले हम बात करेंगे bajaj finance लिमिटेड के बारे में। सो bajaj finance लिमिटेड में आज के दिन एक बहुत ही बड़े इंपॉर्टेंट अपडेट निकल के आ चुका है। सो उस अपडेट के ऊपर जाने से पहले अगर स्टॉक की कुछ परफॉर्मेंस की बात करें, जैसे कि आज के दिन, सो आज के दिन स्टॉक पे लगभग हमें एक डेढ़ परसेंट के आसपास हमें करेक्शन देखने को मिल रहा है, लेकिन नो डाउट आज के दिन तो पूरे बाजार में हमें एक अच्छे खासे प्रेशर देखने को मिल रहा है। लेकिन bajaj finance में जो आपको ये गिरावट देखने को मिल रहा है, सिर्फ आज के दिन नहीं, आप अगर इसके पिछले दो दिन की गिरावट देखोगे, ये पूरे पाँच दिन की नहीं, सिर्फ और सिर्फ पिछले दो दिन में, कल और आज दो दिन में स्टॉक अपने टॉप लेवल से लगभग फाइव परसेंट के आसपास हमें करेक्शन होते हुए देखने को मिला। सो इस गिरावट के पीछे का रीज़न क्या है? सो इस गिरावट के पीछे का रीज़न है दोस्तों, जो कि आप देख पाएंगे, जो एम्बिट कैपिटल है तो उन्होंने bajaj finance की जो रेटिंग है सेलिंग की रेटिंग दिए गए, उनको सेलिंग की रेटिंग दिया गया। साथ साथ स्टॉक इस लेवल से भी और भी सोलह परसेंट आपको गिरावट दिखाते हुए देखने को मिल सकता है। तो इसके पीछे का रीज़न क्या है? जो एम एम्बिट कैपिटल ने जो bajaj finance को सेल करने के रिकमेंड रिकमेंड किया, साथ साथ स्टॉक आपको इस लेवल से ऑलरेडी अगर आप देखोगे तो बहुत ही ज़्यादा करेक्शन हो चुका है bajaj finance, फिर भी इस लेवल से स्टॉक आपको और भी सोलह परसेंट नीचे गिरावट दिखाते हुए देखने को मिल सकता है। सो इस टारगेट के पीछे का रीज़न क्या है, इस गिरावट के पीछे का रीज़न क्या है? सो इसके पीछे का रीज़न है दोस्तों, जो कि आप देख पाएंगे bajaj finance को उन्होंने सेल करने की रेटिंग दी है कि आने वाले बारह मंथ में स्टॉक आपको लगभग पाँच हज़ार तक टारगेट देखने को मिल सकता है, यानी कि अभी लगभग सिक्स थाउजेंड के आसपास चल रहा है, लगभग सोलह परसेंट के आसपास। उसके पीछे का रीज़न है कि उनकी जो one year forward valuation implies है, यानी कि उनकी जो एसेट अंडर मैनेजमेंट मैनेज मैनेजमेंट है, यानी कि जिसे हम ए यू एम के नाम से जानते हैं, यानी कि एसेट अंडर मैनेजमेंट, तो उनमें हमें एक अच्छे खासा स्लो डाउन ग्रोथ देखने को मिल सकता है। साथ साथ उनकी जो रिटर्न ऑन इक्विटी यानी कि आर ओ ई, उसमें भी आपको अच्छे खासे स्लो डाउन देखने को मिल सकता है, जिनके चलते bajaj finance के जो अभी प्राइस हमें देखने को मिल रहा है, उनके थोड़ा सा जो प्राइस है, इनको मैं बार बार रिपीट करूँ, एडमिट जो एम्बिट कैपिटल है, इनको थोड़ा सा bajaj finance के जो अभी वैल्यूएशन है, यानी कि जो स्टॉक की प्राइस है, वो थोड़ा सा हमें महंगा लग रहा है, जिनके चलते उन्होंने जो रेटिंग दी है वो सेलिंग की रेटिंग दिए गए, जो कि आने वाले टाइम में ये bajaj finance आपको लगभग पाँच हज़ार तक आपको जाते हुए देखने को मिल सकता है। तो क्या इस टारगेट के चलते क्या bajaj finance में bajaj finance में अगर आप शेयर होल्डर हो तो क्या एग्जिट होकर निकल जाना चाहिए, या फिर अगर bajaj finance में गिरावट होता भी है तो क्या इस गिरावट का वेट करके अगर ऐसे गिरावट हो भी जाता है तो क्या इस गिरावट का फ़ायदा उठा के दबा के एवरेज करके आपको लॉन्ग टाइम के कंटिन्यू करके चलना चाहिए। खास करके bajaj finance ये रिपोर्ट को देख के उनके दिमाग में सबसे ज़्यादा क्वेश्चन मार्क आ रहा है जिन्होंने bajaj finance को टॉप पे खरीदा होगा, क्योंकि अगर आप bajaj finance के एक साल के परफॉर्मेंस को देखोगे तो स्टॉक ऑलरेडी अपने टॉप लेवल से ट्वेंटी एग्जैक्टली ट्वेंटी फोर परसेंट ज़्यादा गिरावट हुआ। तो ये बताया जा रहा है रिपोर्ट के जरिए कि और भी सोलह परसेंट गिरावट हो सकता है, तो सोलह और ट्वेंटी फोर लगभग फोर्टी परसेंट। तो जिन्होंने एकदम टॉप पे बाय किया तो उनके लिए तो ये बहुत सिर्फ नेगेटिव नहीं, बहुत ही बड़े नेगेटिव पॉइंट है, क्योंकि ऑलरेडी उनके पोर्टफोलियो में जिन्होंने एकदम टॉप पे बाय किया ऑलरेडी उनके पोर्टफोलियो में 24% गिरावट दिखा रहे हैं, तो स्टॉक अगर और भी 16% गिरावट होता है तो उनके तो कैपिटल लगभग 40% लॉस देखने को मिलेगा। तो क्या उनको इस लेवल पे एग्जिट होकर निकल जाना चाहिए कि इससे पहले कि स्टॉक और गिरावट हो कि हम इस 24% लॉस लेके निकल जाए। तो bajaj finance में कोई लॉस में बेचने के बारे में अगर बोलते हो तो दोस्तों मैं इतना कह चुका, बाजार स्टॉक मार्केट आपके लिए बिल्कुल भी नहीं है। दोस्तों bajaj finance बहुत ही फैंटेस्टिक कंपनी है, बहुत ही कमाल की कंपनी है। अगर आपने bajaj finance का थोड़ा सा बिजनेस को अगर आप थोड़ा सा ओवरव्यू भी लो, ले लोगे, उसके बाद आप खुद ही समझ पाओगे कि हाँ कौन से अपने डायमंड स्टॉक आपने पिक किया, और जितना भी गिरावट हो जाए तो आपको पैनिक करने की ज़रूरत नहीं है। तो बस मैं आपको थोड़ा थोड़ा इंपॉर्टेंट चीज़ मैं बताना चाहूँगा, जैसे कि सबसे पहले तो आपको पता है जो कम bajaj finance लिमिटेड है, इंडिया के लार्जेस्ट सबसे बड़े दोस्तों हमें एनबीएफसी कंपनी है bajaj finance. बहुत ही कोई ये कोई आज की कंपनी है, नाइनटीन एटीन सेवन सेवनटीन की ये कंपनी है, कि बहुत ही पुरानी कंपनी है। कंपनी का आप इस सारे डेटा को डिटेल में स्टडी करना, कितना ज़्यादा आपको ग्रोथ देखने को मिल जाएगा। कंपनी की जो कंज्यूमर लेंडिंग है, साथ साथ कंपनी की जो एस एम ई लेंडिंग है उसमें भी आप देख पा रहे हैं, उसको भी चाहो ना आपको उसमें भी बहुत ही शानदार ग्रोथ देखने को मिल जाएगा। कुछ चीज़ें जो कि हाईलाइट करने वाली चीज़ें, the business is present in the over the 1500 location दोस्तों आप देख पा रहे हैं in the India provide working capital loans. तो बहुत ही शानदार हमें ये डेटा देखने को मिल रहा है। देन अगर कंपनी के कमर्शियल लेंडिंग है जिसमें आप देख पाएंगे 39% का हमें ग्रोथ देखने को मिला है 2021 के हिसाब से अगर हम बात करें, लगभग इसके ग्यारह साढ़े ग्यारह हज़ार करोड़ के आसपास इनके हमें ए यू एम जो, अ, कंज्यूमर लेंडिंग है उसमें हमें ग्रोथ देखने को मिला है। तो बहुत ही शानदार, सिर्फ इतना ही नहीं और भी ऐसे बहुत सारे ऐसे डेटा हैं, आप चाहो तो उनको भी स्टडी कर सकते हो। उसके बाद कंपनी के प्रेजेंस, तो कंपनी के जो प्रेजेंस है तो वो भी आप देख पा रहे हैं। इंडिया की मैं बात कर रहा हूँ, जो कि आप देख पा रहे हैं 3500 से भी ज़्यादा हमें इनके ब्रांचेस देखने को मिल जाते हैं, जो कि अक्रॉस द इंडिया में, सिर्फ इंडिया की बात हो रहा है, जो कि आप देख भी पा रहे होंगे। उसमें से 2100 से भी ऊपर ब्रांचेस ऐसे हैं जो कि रूरल एरिया में हमें देखने को मिल जाते हैं। ओवरऑल अगर डिस्ट्रीब्यूटर के हिसाब से हम बात करें, नेटवर्क जो है लगभग 1,33,200 प्लस भी हमें एक्टिव नेटवर्क देखने को मिल जाता है अक्रॉस द इंडिया में। तो बहुत ही शानदार, बहुत ही फैंटेस्टिक कंपनी, और ये कोई ऐसी वैसी कंपनी नहीं है आप सोच रहे हो कि कोई, अब नो डाउट अगर आपने थोड़ा सा ऑब्जर्व किया होगा जो भी डेटा मैंने आपको दिखाया, इससे आपको अंदाजा आ गया कि कंपनी इतनी बड़ी कंपनी है और इंडिया के लार्जेस्ट एनबीएफसी कंपनी है, तो कोई छोटी मोटी कंपनी तो होगा नहीं। लगभग साढ़े तीन लाख करोड़ से भी ज़्यादा इनके मार्केट कैप है। नो डाउट ये मार्केट कैप जैसे स्टॉक नीचे आता है, मार्केट कैप भी हमें रिड्यूस होते देखने को मिल जाता है। तो साढ़े तीन लाख करोड़ के मार्केट कैप है। साथ ही साथ अपने सेक्टर में यानी कि फाइनेंस और इन्वेस्टमेंट अपने सेक्टर की एक नंबर वन लीडिंग कंपनी है, जो कि आप देख पा रहे हैं। उसके नीचे भी जो है उन्हीं की पेरेंट कंपनी bajaj finance, और उसके नीचे जो भी कंपनी आ जाएगा जो कि एनबीएफसी कंपनी है, वो भी इतनी छोटी छोटी कंपनी है जो कि bajaj finance पे कोई कंपेयर ही नहीं हो सकता। इतनी छोटी कंपनी है, मतलब जिसे कहते हैं ना, अगर मार्केट जो एनबीएफसी सेक्टर है, अगर मार्केट से मार्केट शेयर इतना है तो bajaj finance का इतना ही है दोस्तों, आप आधे से भी ज़्यादा इन्हीं के मार्केट शेयर है। तो bajaj finance कोई मतलब बहुत ही बड़ी कंपनी, बहुत ही फैंटेस्टिक कंपनी है। तो नो डाउट अगर रिलायंस जी आ भी जाता है, जियो फाइनेंस है जो कि दो दिन पहले आपने ये अपडेट आया था, अगर आ भी जाता है तो उनको दोस्तों डायरेक्टली जाके कोई नंबर वन को टक्कर नहीं दे सकता। हाँ, वो उनके पास कस्टमर बेस ज़रूर होगा जियो का, लेकिन नो डाउट फिर भी फाइनेंस सेक्टर में अगर वो आ रहे हैं कस्टमर बेस ज़रूर होगा, लेकिन bajaj finance को डायरेक्ट टक्कर देना दोस्तों इतना ईजी नहीं है, बहुत ही टफ रहने वाला है। bajaj finance आज भी, आज भी लीडिंग है क्योंकि उनके पास कस्टमर बेस सबसे ज़्यादा है और आने वाला टाइम में भी शायद से bajaj finance आपको नंबर वन पे देखने को ज़रूर मिल जाएगा। और कंपनी के परफॉर्मेंस को देख लेना, लीडिंग कंपनी तो वो परफॉर्मेंस के हिसाब से भी आपको लीडिंग ही देखने को मिलेगा। आठ साल के डेटा देख लेना, पहले 2015 में कंपनी की जो सेल्स था लगभग 5000 के आसपास थे। पिछले आठ साल के अंदर कंपनी ने जो ग्रोथ दिखाई लगभग 40,000 के आसपास कंपनी के सेल्स हमें जाते हुए देखने को मिला। कितने शानदार तरीके से हर साल कंपनी के सेल्स हमें हर साल 10 में से 10 बार आपको ग्रोथ ही देखने को मिलेगा, क्योंकि नंबर वन कंपनी है, साथ साथ सबसे ज़्यादा कस्टमर बेस इनके पास है और जिनके पास सबसे ज़्यादा कस्टमर बेस क्लाइंट बेस होता है उनके बिजनेस हमें ऑटोमेटिक ऑल टाइम हमें उनको इनकम आते हुए देखने को मिल जाता है और उनके बिजनेस में शानदार तरीके से हमें ग्रोथ देखने को मिल जाता है, जो कि आप यहाँ पे देख भी पा रहे होंगे। साथ साथ कंपनी के क्वार्टरली नंबर देख लेना, हर क्वार्टरली कंपनी के नंबर हमें अच्छे देखने को मिलेगा। पिछली बार भी जो कंपनी ने क्वार्टर थ्री के नंबर दिखाए आउटस्टैंडिंग नंबर दिखाए। शेयर होल्डिंग पैटर्न की बात करें, प्रमोटर के पास लगभग 56% के आसपास, एफ एस के पास 20%, डी एस के पास 12%, पब्लिक के पास 11%। तो बहुत ही शानदार डेटा, फैंटेस्टिक कंपनी। तो bajaj finance अगर आपके पास है, जिन्होंने टॉप पे एकदम बाय किया, तो उनके दिमाग में क्योंकि 24% तो ऑलरेडी उनके पोर्टफोलियो में गिरावट हो रहा है, तो अगर स्टॉक और भी 16% हो जाता है तो 40% गिरावट, तो क्या इस 24% को लेके लॉस बुक करके निकल, देखो लॉस में बेचने वाली कंपनी तो बिल्कुल भी नहीं है, मैं बार बार रिपीट करूँ। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़, अगर और भी 16% हो भी जाता है मान लो आप, तो क्या bajaj finance इससे पहले कि ये 40% गिरावट कोई फर्स्ट टाइम दिखाएगा, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। इससे पहले एक साल की ग्राफ में आपको ये 35% इससे पहले भी गिरावट दिखाया था। साथ ही साथ अगर पाँच साल के डेटा देखोगे, कोविड में 60% पैंसठ परसेंट करेक्शन होता, तो क्या खत्म होगी कंपनी? बिल्कुल भी नहीं दोस्तों। और ये देख लो 2002 में कंपनी लिस्टिंग हुआ, तो ऐसे आज टॉप पे बैठे ऐसे एक लाख परसेंट की रिटर्न दे दिया, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। लाखों हज़ारों बार ऐसे गिरावट दिखा है, थर्टी परसेंट फोर्टी परसेंट हज़ारों बार इस बीच में, इस बीस साल के बीच में कितने बार ऐसे रिपोर्ट आया होगा दोस्तों। इससे कोई फर्क नहीं पड़ता, कंपनी अल्टीमेटली आपको ऊपर ही जाते देखने को मिल जाएगी, क्योंकि कंपनी बहुत ही फैंटेस्टिक है और हर जनरेशन के साथ ये कंपनी हमें अपने आप को अपडेट करता रहता है। तो फैंटेस्टिक कंपनी आप डेफिनेटली होल्ड करना। अगर पाँच हद तक आ भी जाते हैं, ऐसे रिपोर्ट फैलाया जाता है दोस्तों जानबूझ के कि bajaj finance stock नीचे आ जाए तो सस्ते प्राइस में आप अगर बाय नहीं करोगे, आप एग्जिट हो जाओगे, तो बड़े इन्वेस्टर आराम से बाय कर लेंगे। कभी कभी ऐसे भी रिपोर्ट जानबूझ के फैलाया जाता है, तो प्लीज़ डोंट पैनिक, मतलब पैनिक करने की जरूरत नहीं। अगर गिरावट होता है, अगर आपके पास कैपिटल है तो बिंदास दबा के माल खरीदना, क्योंकि ये आपको लॉस कभी भी नहीं कराएगा। द नेक्स्ट स्टॉक है हमारा सो deepak nitrite लिमिटेड। आज के दिन की बात करें तो फर्स्ट टाइम में थोड़ा सा तेजी देखने को मिला था, तो आज ही के दिन deepak nitrite में हमें एक पॉजिटिव अपडेट आते हुए देखने को मिला, जो कि इनको मैनेजमेंट से रिलेटेड।
सो कल के दिन इनके जो मैनेजमेंट है तो बिजनेस वर्ल्ड की तरफ से इनको एक अवार्ड देते हुए देखने को मिला जो कि लार्ज एंटरप्राइज के, तो उनके जो सी एफ ओ है मिस्टर संजीव उपाध्याय, तो उनको एक अच्छे खासे अवार्ड मिलते हुए देखने को मिला जो कि बिजनेस से रिलेटेड। तो कोई भी कंपनी के मैनेजमेंट को अगर अच्छे खासे बिजनेस से रिलेटेड अगर कोई अवार्ड मिल दिया जाता है तो उसे एक पॉजिटिव पॉइंट किया जाता है, क्योंकि उनको मैनेजमेंट को एक थम्स अप दिया जाता है कि उनके जो मैनेजमेंट है मतलब बिजनेस से रिलेटेड बहुत ही हमें एग्रेसिवली काम करते हुए देखने को मिल जाता है। तो अगर हम Deepak nitrite केमिकल की अगर हम बात करें, बहुत ही फैंटेस्टिक कंपनी देखने को मिल जाता है, लेकिन उनके लिए जिन्होंने हाल ही में स्टॉक को बाय किया स्टॉक पे, उन वो तो गाली देते होंगे। दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा कंपनी मिड कैप साइज की कंपनी है, तो मिड कैप में ऐसे तेजी रहता है। अभी भी देख पा रहे हो चालीस परसेंट गिरावट हो टॉप से, उसके बाद भी छः सौ परसेंट की रिटर्न। दोस्तों कंपनी बहुत स्ट्रॉन्ग है, जाके आप कंपनी के क्लाइंट बेस देखना, ऐसा कोई कंपनी नहीं रहेगा जिन जो इनकी क्लाइंट नहीं होंगे। तो जिस कंपनी के मैनेजमेंट इतना स्ट्रॉन्ग होगा उनकी क्लाइंट बेस बहुत स्ट्रॉन्ग होगा, जिस कंपनी के क्लाइंट बेस बहुत स्ट्रॉन्ग होगा तो ऑटोमेटिक वो कंपनी ऐसे ही आज टॉप पर नहीं बैठे है, कितनी शानदार रिटर्न बना के दिया है। और कोई ये कोई आज की कंपनी नहीं है, तो बहुत ही धाकड़ कंपनी, आप डेफिनेटली होल्ड करना। सत्रह सौ पचास के बहुत ही स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है, इसका मतलब ये नहीं कि ये ब्रेक नहीं होगा और जो अठारह सौ पचास के लेवल है वो कभी स्ट्रॉन्ग रेसिस्टेंट है तो उसको कभी ब्रेक नहीं होगा। तो बाजार में थोड़ा बहुत तेजी आएगा तो स्टॉक में आपको ज़रूर रिकवरी देखने को ज़रूर मिल जाएगा। तो अगर आपने बाय किया बिंदास होल्ड करें, चाहो तो एवरेज भी करके लॉन्ग टाइम के लिए ज़रूर कंटिन्यू कर सकते हो। कंपनी बहुत ही फैंटेस्टिक है। Then next stock है हमारा so fine organic limited. So fine organic अगर आप देखोगे पिछले पाँच साल में बहुत ही शानदार रिटर्न बना के दिया, लगभग चार सौ साढ़े चार सौ परसेंट। लेकिन जिन्होंने हाल ही में बाय किया, क्योंकि कभी ना कभी तो करेक्शन आना ही था, तो टॉप लेवल से लगभग आपको छत्तीस तो नहीं चालीस परसेंट लगभग आपको करेक्शन देखने को मिल जाएगा। तो जो लोग अभी तक फ्रेश बाई नहीं किया, जिन्होंने किया वो तो बिंदास होल्ड करे, चाहो तो एवरेज भी कर सकते हो अगर आपने थोड़ा सा वेटेज दिया है। जिन्होंने अभी तक फ्रेश बाई नहीं किया तो आपके लिए एक बेस्ट लेवल निकल के आ चुका है, जो कि ये वाले लेवल, तो बहुत ही स्ट्रॉन्ग लेवल है साढ़े चार साढ़े चार हज़ार की। तो आप चाहो तो इसमें दो इंस्टॉलमेंट, अगर आप इसमें बीस हज़ार लगाना चाहते हो तो दस हज़ार अभी भी आप इस करंट लेवल से ज़रूर इन्वेस्टमेंट करके चल सकते हो। द नेक्स्ट स्टॉक है हमारा सो बीबंजा। सो बीबंजा में आप देख पाएंगे एक अपडेट आते हुए देखने को मिला, एक के बदले दस की स्प्लिट, और जैसे ही अपडेट आया स्टॉक में हमें सर्किट लगते देखने को मिला। तो प्लीज़ इस सर्किट को देख के और इस स्प्लिट को देख के इन स्टॉक में मत जाना, किसी भी स्टॉक में मत जाना, किसी अच्छे स्टॉक के साथ रहोगे तो ऐसे कॉर्पोरेट एक्शन आपको देखने को ज़रूर मिल जाएगा। सो वीडियो इतना कोई डाउट है कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। मिलते हैं ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय।